वेल्कम टू एक्सेसिबल टेक्ट सेंटर इस यूटूब चैनल पर आपको स्क्रीन रीडिंग सॉफ्ट्वेयर यानि की जॉज और एंडवीडिये के साथ मिलती है कम्प्यूटर की बेसिक नॉलेज तो लाइक, शेयर और सब्सक्राइब टू एक्सेसिबल टेक्ट सेंटर अ नमस्कार, मेरा नाम सर्वजीत है, आज के इस टूटियरियल में हम Microsoft Excel में बिल बनाना सीखें हैं ओके, तो चलिए, शुरू करते हैं, मेरे कम्प्यूटर होन है और यह Excel खुला है, इसमें मैंने बिल पहले से बना रखा है, डेटा मिंटेन कर रखा है जिसे हम देखेंगे, तो मैं आपको पहले दिखा जेता हूं पूरा, पहला है सीरियल नमबर, मैंने इसमें एक आइटम का बिल बनाया है, आप अपने अनुसार बना सकते हैं जितने भी आइटम को आपको बनाना हो, सीरियल नमबर, प्रोडक्ट नेम, प्राइस पर यूनिट, यूनिट यह नहीं, या तो केजी में है, या लीटर में है, ऐसा कुछ, ओके, क्वेंटिटी, अमाउंट, इसमें टोटल अमाउंट कर देता हूं, वंसके, क्यो amuंट, ऑके, को अमाउंट, जितनी Doing Nous Up buttons Bгляज करें से divided by 16 You Dapatuestas, कि रचति क करदें से, फ्रिपिस्दिट, प्राइस फ्रिपिस्दिट, शिड रुछ दितन, क्यों कर्से, ओक्ति प्रक्ति कर्षिछ। , फ्रिपिस्दिट फ्रिपिस्दिट, भाट्यर प्र Iya॥ Pocket, तो यह हम देखते हैं एक कमरा है मैंने rice हमारा जो product name है product name हमारा rice है और price per unit 90 rupees होगा यहीं 90 rupees का 1 kg होगा 90 rupees का 1 kg rice quantity कितना होगा 2 kg होगे 2 kg total amount 180 अब यह कैसा है मैं फोर्मूला देखा लेता हूँ आपको D3 में quantity है C3 में price per unit है 90 rupees का चावल है तो जो C3 और D3 को Edit Mode में लाया इन्ही प्राइस पर यूनिट और क्वांटिटी को आपस में मल्टिप्लाई कर देंगे तो आज आएगा Total Amount अब देखें Discount in percentage कितना discount मिलेगा 2% 2% का discount है अब अपने साब से कर सकते हैं अब यह जो percentage है 2% यह किसका percentage यह 180 का 2% अब 180 का 2% कितना आएगा वो हम देखेंगे Discount in rupees 3.6 rupees 3.6 rupees का discount मिलेगा अब यह कैसा आया है यह हम पहले भी बताया percentage निकाले का formula e3 और f3 देखें formula equal sign e3 e3 यानि की जो total amount है multiply का sign f3 जो percentage है discount की multiply sign 1 1 slash divide का sign 100 okay escape 3.6 discount in rupees g2 अगला है grand total grand total अब grand total कैसे निकलेगा 176.4 यह कैसे आया हमने हमारे तोटल अमाउंट था 180 था फिर 180 में हमने 3.6 का 3.6 rupees का discount दिया तब ही आया यानि की total amount में से discount in rupees को minus करना है ओके तो देखते है total amount e2 e 180 formula e3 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 में हमारा total amount और grand total तो e3 से g3 को minus कर देना है देखिए आज आगा grand total equal sign e3 minus g3 यह आगा grand total अब grand total पे हम tax लगाएंगे जो grand total होता है उसी पे tax लगता है तो tax कितना लगेगा कितना परसंट tax लगेगा 5% tax लगेगा grand total पे तो इसको रुपीज में देख लेते हैं कितना होगा tax लगे रुपीज का सेम वैसे निकालना है 176.4 as formula h3 इसका 176 का 5% h3 है h3 tax लगेगे रुपीज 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 कितना है equal sign h3 वही परसंटेज दिंकालना का फर्मुला multiplied by i3 ओके यहनी जो tax लगेगे परसंटेज है 5% into 1 divided by 100 यह formula है अब actual price कैसे निकलेगा तो हमारा जो tax लग रहा है 8.82 रूपीज यह tax आया ना 8.82 रूपीज का tax लग रहा है तो इसको 8.82 रूपीज और grand total को plus कर देंगे देखे J3 में H3 H3 और J3 को plus कर देंगे यहनि grand total और tax इन रूपीज को plus कर देंगे तो आज आएगा actual price क्या है ना 185 185 H equal sign H3 plus J3 और enter land K4 185.22 as formula K3 हाना तो इस तरीके से आपको बिल बनाना है अभी यह सब अभी इनमे यह सब point में आ रहा है answer हम इनको round figure में कर सकते है decimal places हम अड़ा देते है है यह यह C3 90 है ना जहां पर लिखा है number price per unit 90 यहां से हम select करते है यहां पर आये अब जा रहा है हम होम टाइब में प्रेस कर रहा हूं यहां पर जैसे हमने space बार किया यह number tab खुल किया गए इसमें और भी tab है ओके तो एक बार tab करना है टाइब की प्रेस करना है इसमें जनरल है लेकिन हम number कर लेते हैं जनरल भी आप रख सकते है number मैंने किया और tab प्रेस किया number पर कर सा रखके टाइब प्रेस करना है decimal places 2 है यहां पर और यह spin box है यहां पर आप up and down arrow से भी घटा बढ़ा सकते हैं और type भी कर सकते हैं तो मैं यहां पर type कर देता हूँ 0 जिरो टाइब किया और टाइब प्रेस करना है इसको नौट से की रखना है देखे अब decimal places 0 हो चुका है अब मैं टाइब करता हूँ इसमें कुछ नहीं करना अब देखे हमारा अब पॉइंट में नहीं आएगा अब राउंड फिगर में आएगा 90 रूपीज 2 किलो चावल है 180 टोटल अमाउंट है डिसकाउंट परसेंटेज 2 परसेंट का डिसकाउंट है 4 देखे 4 आ गया पहले 3.6 आ रहा था 4 हो गया ग्रांट टोटल 176 पहले कुछ पॉइंट भी आ रहा था 5 परसेंट 9 रूपीज का टैक्स लग रहा है पहले 8.82 था अक्वाल प्राइज 185 ओके तो इस तरीके से आपको बिल बनाना है ओके आगर वीडियो पसंद आई है तो लाइक करिए आने लोगों को साथ शेयर करिए और चैनल पर नए हैं तो चैनल को सब्सक्राइब भी करिए अगर आपके कोई क्वेरी है तो आप मुझे कमेंट कर सकते हैं आज के लिए थैंक्यू सो मच कर आपके लिए बनाना है